नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension लाभार्थियों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। अब इन पुराने pension भोगियों को इस कारण की वजह से नहीं मिलेगी pension. पहले सरकार की तरफ से तीन तीन हजार रुपये ये pension राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर की जा रही थी, लेकिन कुछ ऐसे कारण पाए गए हैं जिसकी वजह से अब pension लाभार्थियों को pension मिलना बंद हो चुकी है। यानी कि तीन तीन हजार रुपये pension राशि जो है अब बैंक खाते में ट्रांसफर नहीं की जा रही है। इसके पीछे क्या कारण है, क्यों नहीं लाभार्थियों को अब pension दी जाएगी? यदि आप भी एक pension लाभार्थी हैं और सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा में से किसी भी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी भी pension बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको वह कारण बताने जा रहे हैं जिस वजह से अब पुराने pension भोगियों को pension नहीं मिल पाएगी। कारण बताएंगे और फिर हम आपको इसका सॉल्यूशन भी बताएंगे कि आप अपनी pension को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अब आपने देखा होगा एक दो साल में ज़्यादातर pension के नियमों में परिवर्तन किया जा रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्ष 2024 के अंतर्गत pension से कुछ नियमों में परिवर्तन किया गया है। यानी कि पहले जो pension राशि दी जा रही थी, लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर की जा रही थी, वह अकाउंट बेस्ड पेमेंट होता था। यानी कि इसमें आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड की आवश्यकता होती थी जब सरकार आपके बैंक खाते में pension को ट्रांसफर करती थी। चाहे वह दिव्यांग हो, विधवा महिलाएं, तलाकशुदा महिला है या फिर कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा, सभी को सरकार पहले अकाउंट बेस्ड पेमेंट करती थी। लेकिन ऐसी स्थिति में अब ऐसा हो रहा है कि सरकार ने अकाउंट बेस्ड पेमेंट करना बंद कर दिया है। सभी को अब जो पेमेंट किया जा रहा है वह आधार बेस्ड है। समझ रहे हैं? आधार बेस्ड सरकार अब pension का पेमेंट कर रही है। कुछ ही ऐसे राज्य सरकारें हैं जो अकाउंट बेस्ड पेमेंट कर रही है, नहीं चाहे आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम हो या स्टेट गवर्नमेंट हो। ज़्यादातर जो राज्य हैं, केंद्र सरकार है, वह लगभग सभी स्कीम्स का जो पैसा है वह आधार बेस्ड पेमेंट कर रही है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर हम आपको बताते हैं, जैसे कि आपका एक योजना चलाई जा रही है केंद्र सरकार की, पीएम किसान सम्मान निधि। एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको समझा रहे हैं पीएम किसान सम्मान निधि। अब जो ये पीएम किसान सम्मान निधि योजना है ना, ये पूरे भारत में मान्य है। चाहे किसी भी राज्य के किसान हो, जो पात्र हैं उनके बैंक खाते में दो दो हजार रुपये किस्त ट्रांसफर की जा रही है चार महीने के अंतराल पर, यानी कि हर चार महीने के बाद दो दो हजार रुपये केंद्र सरकार पात्र किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर करती है। अब हम ये हम आपको क्यों समझा रहे हैं, क्योंकि जो पीएम किसान योजना का पैसा है वह डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफर किया जा रहा है और जिसका बैंक खाता NPCI Mapping है उन्हीं को ही पीएम किसान योजना का पैसा मिलेगा। सबसे पहले जो डीबीटी स्कीम चलाई गई थी वह पीएम किसान योजना के लाभार्थियों के लिए चलाई गई थी। इसके बाद धीरे धीरे लगभग जो केंद्र सरकार की या राज्य सरकार की योजनाएं हैं अब उसमें नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है। ज़्यादातर अब सरकार जो पेमेंट करती है वह आधार बेस्ड कर रही है, जिसका यहाँ पर हम आपको प्रूफ भी दिखाएंगे। अब हम कहना क्या चाहते हैं, थोड़ा सा आपको ध्यान से समझना है। जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है वे हमने पहले ही हाइड की हुई है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक दिव्यांग pension लाभार्थी हैं, इनको पहले अकाउंट बेस्ड पेमेंट किया जा रहा था। अमाउंट तीन हजार रुपये यहाँ पर देखिए लिखी हुई देख रहे होंगे। रिक्वेस्ट की गई थी बीस जून को, बीस जून 2024 ये सभी कार्य इनके पूरे हुए और छह स्टेप्स में इनको pension राशि दी गई जो कि अकाउंट बेस्ड थी। अब देखिए किस महीने की ये pension राशि दी गई है, ध्यान से आपको समझना। अब यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, इनको तारीख देखिए, पहला है ट्रांजैक्शन तारीख और दूसरा है क्रेडिट तारीख। अट्ठाईस छः दो हजार चौबीस को इनको तीन हजार रुपये प्राप्त हुए जो कि अकाउंट बेस्ड पेमेंट किया गया था। ये वर्ष 2024 की एक अंतिम किस्त थी विकलांगों की और कुष्ठ अवस्था लाभार्थियों की, जो अकाउंट बेस्ड माफ कीजिएगा अकाउंट बेस्ड पेमेंट की गई थी। इसके बाद जितनी भी वर्ष 2024 में किस्त ट्रांसफर की गई है वह आधार बेस्ड मिलना शुरू हो गई है।
चाहे वह विधवा महिलाएं हो, तलाकशुदा महिलाएं हो, साठ साल pension का लाभ रहे हो या oldage pension का, सभी को अब सरकार आधार बेस्ड पेमेंट करती है। अब देखिए इनको यहाँ पर जो दी गई है अप्रैल मई जून महीने की pension तीन महीने के एक साथ तीन तीन हजार रुपये इनको दिए गए हैं, जो कि 28 जून को इनको किस्त प्राप्त हुई और इसके बाद एक भी किस्त इनको नहीं मिली। अब देखिए अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तीन महीने की किस्त इनको मिल चुकी है। और यहाँ पर आप कह सकते हैं कि छः महीने की किस्त अभी तक इनको नहीं मिली, छः महीने का पैसा इनका रुका हुआ है। जब तक नहीं मिलेगा जब तक इनका बैंक खाते से आधार कार्ड लिंक नहीं होगा। जैसे ही आधार कार्ड लिंक हो जाएगा, इनका NPCI Mapping हो जाएगा, डीबीटी इनका एक्टिव हो जाएगा, तो इनको पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। और छः महीने के इनके पैसे हो जाते हैं छः हज़ार रुपये, क्योंकि इस राज्य में एक हज़ार रुपये प्रति महीना pension सरकार देती है, लेकिन हर महीने pension को ट्रांसफ़र नहीं करती, तिमाही pension ट्रांसफ़र की जाती है। तो तिमाही pension के हो जाते हैं तीन महीने के तीन हज़ार, छः महीने के आप जोड़ सकते हैं छः हज़ार रुपये ये हैं, एक साथ इनको मिलेंगे। एक साथ छः हज़ार रुपये इनको तभी प्राप्त होंगे जब इनका बैंक खाता आधार कार्ड लिंक होगा। जैसे लिंक हो जाएगा इनको pension का पैसा दे दिया जाएगा, अकाउंट बेस्ड पेमेंट कर दिया, बंद कर दिया गया है। तो चलिए यहाँ पर अब हम आपको एक और Pension Payment स्टेटस दिखा देते हैं कि सरकार अब आधार बेस्ड पेमेंट कर रही है। अब थोड़ा यहाँ पर हम आपको ये भी समझा देते हैं, यहाँ पर आप स्कीम कोड देख सकते हैं जिसमें लिखा हुआ है यूपी टू टू एट, ये एक दिव्यांग पेंशन योजना का कोड है। और यूपी आप देख रही हैं, यूपी का मतलब है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में तिमाही pension दी जाती है, आधार बेस्ड पेमेंट किया जा रहा है। तो चलिए यहाँ पर अब हम आपको दिखाते हैं कि आधार बेस्ड पेमेंट हो रहा है या नहीं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वे हमने पहले हाइड की हुई है। अब जैसे हमने आपको कहा कि सबसे पहले आप स्कीम कोड में देखिए यूपी, वो भी एक उत्तर प्रदेश लाभार्थी की दिव्यांग पेंशन योजना का पेमेंट स्टेटस था और ये भी उत्तर प्रदेश लाभार्थी एक दिव्यांग Pension Payment स्टेटस है। अब देखिए जैसे हमने आपको कहा कि सरकार ने आधार बेस्ड पेमेंट बंद कर दिया गया है। अब यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको मिलेगा आधार नंबर। जिसको भी आधार बेस्ड पेमेंट की जा रही है तो यहाँ पर आधार नंबर शो हो जाएगा। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं। बाईस अक्टूबर को रिक्वेस्ट की गई थी, बाईस अक्टूबर को ये वैलिड हुआ, ये भी पूरा हुआ, ये भी पूरा हुआ, ये भी और ये भी। देख सकते हैं ये पहली प्रक्रिया है, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी और ये छठी। उत्तर प्रदेश राज्य में छह प्रक्रिया में pension का पैसा बैंक खाते में ट्रांसफर हो जाता है। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं, नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब जैसे यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन करेंगे देखिए यहाँ पर लिखा है तीन हज़ार रुपये और किस तारीख में ये पेमेंट किया गया सरकार की तरफ से देख सकते हैं। ये ट्रांजैक्शन डेट है और नीचे क्रेडिट डेट आप देख सकते हैं छब्बीस दस दो हज़ार चौबीस। अब दसवां महीना किसका होता है? ये होता है अक्टूबर महीना, दसवां महीना। तो आप कह सकते हैं छब्बीस अक्टूबर 2024 को लाखों ऐसे pension धारक थे जिनके बैंक खाते में Pension Payment किया गया। अब देखिए, उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा जिला है जनसंख्या में, तो सबसे ज़्यादा pension लाभार्थी भी इसी जिले के हैं, माफ़ कीजिएगा इसी राज्य के हैं। अब ऐसा नहीं है कि एक तारीख में केवल एक ही लाभार्थी को पेमेंट किया जाता है, कई लाख ऐसे pension धारक होते हैं जिनको एक साथ ये पेमेंट किया जाता है। तो आप कह सकते हैं 26 अक्टूबर 2024 में कई लाख ऐसे pension लाभार्थी हैं जिनको पेमेंट किया गया तीन तीन हज़ार रुपये, और जो पेमेंट किया गया वह किया गया है आधार बेस्ड, समझ रहे हैं, आधार बेस्ड पेमेंट कर दिया गया है। अब ऐसी स्थिति में जिसका भी बैंक खाता आधार कार्ड से लिंक नहीं होगा, NPCI Mapping नहीं होगा, डीबीटी एक्टिव नहीं होगा, तो उनकी pension को रोक लिया जाएगा। तब तक रोका जाएगा जब तक ये कार्य इनका पूरा नहीं होगा। कैसे पूरा करा सकते हैं? देखिए, फर्क नहीं पड़ता कि आपका बैंक खाता एसबीआई में है या केनरा बैंक में है, पंजाब नेशनल बैंक में है। फर्क तब पड़ता है जब आपकी pension बैंक खाते में नहीं आती। तो कैसे आप अपनी रुकी pension एक साथ बैंक खाते में प्राप्त कर सकते हैं? क्या कार्य आपको करना है? आपको कार्य ये करना है, जो आपकी बैंक की पासबुक है वह पासबुक लेकर जाइए, अपना आधार कार्ड लेकर जाइए ओरिजिनल, फोटो स्टेट आपको करा लेनी है, और आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है, बैंक खाते से जो मोबाइल नंबर लिंक है, वह मोबाइल नंबर आपको लेकर जाना है। उनको बोलना है कि सरकार अब आधार बेस्ड पेमेंट कर रही है, तो कृपया करके आप हमारे बैंक खाते से एनपीसीआई को मैपिंग कर दीजिएगा और जो डीबीटी है वह भी आप लिंक कर दीजिए, DBT link, NPCI link. अब एनपीसीआई होता क्या है? एनपीसीआई का मतलब है national payment corporation of India, ये एनपीसीआई की फुल फॉर्म है। तो जैसे ही ये आपका कार्य पूरा हो जाएगा, फिर जो आपकी रुकी हुई pension है एक साथ आपको दे दी जाएगी। ज्यादातर राज्य में या केंद्र सरकार डीबीटी पेमेंट करती है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, जो कि आधार बेस्ड पेमेंट होता है। अब देखिए, कुछ ऐसे pension धारक है जो 20 साल से pension प्राप्त कर रहे हैं, 25 साल हो चुके हैं, या आप कह सकते हैं 27 या 30 साल हो चुके हैं।
कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनको, जिनकी उम्र 18 कंप्लीट हुई और उन्होंने अपनी pension बनवा ली, जैसे कि विकलांग है या दिव्यांग है। और एक pension योजना और चलाई जा रही है कुष्ठ अवस्था। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उत्तर प्रदेश राज्य में कुष्ठ अवस्था pension योजना अलग है और दिव्यांग pension योजना अलग है। कुष्ठ अवस्था लाभार्थी को तीन हजार रुपये प्रति महीना दिए जाते हैं उत्तर प्रदेश राज्य में और दिव्यांग को एक हजार रुपये प्रति महीना दिए जाते हैं, लेकिन तिमाही pension ट्रांसफर किए जाते हैं तो तीन हजार रुपये ये हो जाते हैं। तो समझ गए किस वजह से pension रुक जाती है पुरानी pension लाभार्थियों की। अब जो नए लाभार्थी हैं वे सबसे पहले अपने बैंक खाते से आधार कार्ड लिंक करा लेते हैं, तो उनको NPCI Mapping कराने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये पहले ही पूरा हो चुका है। जिसको लगता है कि हमारा बैंक खाता NPCI Mapping है या फिर नहीं है, कैसे पता कर सकते हैं? आप हमें नीचे कमेंट कीजिए, फिर हम आपको बताएंगे कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपके बैंक खाते से आधार सीडिंग हुई है या नहीं, NPCI Mapping है, डीबीटी एक्टिव है या फिर नहीं, कैसे पता कर सकते हैं, नीचे कमेंट कीजिए, फिर हम आपको बताएंगे कैसे चेक किया जाता है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस समय जो आपको Pension Payment स्टेटस दिखाए जा रहे थे वह यहाँ पर आपको बताया गया था कि किस कारण की वजह से pension रुक जाती है, और यह सभी आपको PFMS के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से दिखाया जा रहा है। यदि आप भी चेक करना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, तरीका हम आपको बताएंगे। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।